Annadata, annadata, मीत तुम्हारा annadata, पग पग पर है संग तुम्हारे annadata. लहू किसानों का बन के पसीना, सींचता है धरती का सीना। मेहनत का तेरी हक दिलवाने, नई तकनीक नई खोज बताने। पशुधन को गुणवान बनाना, पौध सुरक्षा को सिखलाना, खेती के सब गुर समझाने, भारत का सरताज बनाने, आठों पहर है संग तुम्हारे annadata, annadata.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ विभा उपाध्याय और आप सभी दर्शकों का annadata कार्यक्रम में स्वागत करती हूं। हमारे देश का किसान जन का पोषक है, वो श्रम का देवता है, annadata है। उसमें ही भारत की आत्मा निवास करती है और ऐसे ही किसानों की प्रगति के लिए हम खेती बाड़ी से जुड़ी हुई बहुत सी नई लाभकारी जानकारियां हर रोज सुबह लेकर आते हैं। तो चलिए कार्यक्रम शुरू करने से पहले देखते हैं क्या है आज के annadata में।
दवा छिड़काव मशीन है किसानों के लिए काफी उपयोगी। रंगीन फूल गोभी की खेती करके कमाएं अच्छी आय। किसान भाइयों, फसल चाहे कोई भी हो, उसमें कई प्रकार के रोग और कीटों का प्रकोप होता रहता है, जिनकी रोकथाम के लिए किसान विभिन्न दवा छिड़काव मशीनों का उपयोग करते हैं। आज हम आपको गांव चिमनपुरा, जिला जयपुर के किसान बद्री नारायण यादव से मिलवा रहे हैं, जो ट्रैक्टर चलित दवा छिड़काव मशीन का उपयोग कर रहे हैं, जिससे समय और श्रम की तो बचत हो ही रही है, साथ ही दवाओं और उर्वरकों का छिड़काव आसानी से कर रहे हैं। तो ये ट्रैक्टर चलित छिड़काव मशीन किस प्रकार से उपयोगी है, आइए जानते हैं खुद इन्हीं से।
मैंने इस समय महंगाई को देखते हुए एक ही ट्रैक्टर से चलने वाली दो मशीनें बनाई हैं और उसमें सभी किसान भाइयों के लिए सबसे ज़्यादा समस्या रहती थी। पहले कीटनाशक के लिए अलग अलग खरपतवार नाशक अलग देना पड़ता था, कीटनाशक का अलग, तो एक ही मशीन से चलाते थे तब हमारे बहुत ज़्यादा नुकसान होता था, ना ही इसकी सफाई होती थी। तो मैंने ये एक नवाचार किया, इसके अंदर मैंने एक ही मशीन पे दो मशीनें फिट करवाई और इनका अलग अलग सारा सिस्टम, और इसी मशीन के ऊपर 3 ड्रम अलग अलग लगवाए मैंने। इसमें खरपतवार नाशक के लिए जैसे मशीन ये चलाता हूँ, इसी के साथ में इसकी पूरी अलग अलग मैंने सारा सिस्टम बना रखा है। ये इसमें गन है स्प्रे करने के लिए, और ये इसकी ये खरपतवार नाशक की अलग से है, कीटनाशक दोनों के अलग अलग ड्रमों में रखी हुई है। और इस मशीन को जैसे ही मैं ले गया और किसी किसान भाई के खरपतवार नाशक देने के बाद में तुरंत ही उसको जरूरत है कि कीटनाशक देनी है, तो मैं दूसरी चला लेता हूँ। ये एक बेल्ट उतारनी पड़ती है सिर्फ, और ये मात्र 10 सेकंड का काम है और ट्रैक्टर की आने जाने की बचत होती है और किसान भाई का समय का बचता है। और इसी के साथ में आज हमारी जब बड़ी बड़ी फसलें होती है तो उनसे दवाई भी कम लगती है, समय कम लगता है और अच्छा स्प्रे हो जाता है। और देखा जाए तो हमारे खेत में अधिक से अधिक बचत भी आती है, 60 से 70% हो जाता है। इसमें समय पे दवाई लग गई तो ये मान के चलो कि पूरा 100% बच गया। तो इस आधुनिक युग में मैं यही कहना चाहता हूँ सभी किसान भाइयों को, भाई ऐसी मशीन बनाएं और अधिक से अधिक हमारी फसलों को बचाएं।
आज बाजार में तमाम sprayer मशीनें उपलब्ध है, लेकिन सबसे अधिक उपयोग छोटी फसलों पर इनका किया जाता है, जिनकी क्षमता 15 से 25 लीटर तक की होती है। अगर बहुत बड़े एरिया पर या बड़े फल वृक्षों पर दवाओं का छिड़काव करना है तो ट्रैक्टर से चलने वाले sprayer मशीनों का प्रयोग होता है।
जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कीट प्रबंधन बहुत ज़रूरी है और उसके पोषक तत्व जो हमारे पौधा को और जो हमारे हॉर्टिकल्चर क्रॉप जो होते हैं उसको बहुत ज़रूरी होते हैं। तो उसके लिए कौन कौन से मशीन है जैसे हम लोग यूज कर पा रहे हैं, जैसे sprayer और डस्टर मशीन। sprayer machine में भी हमारे बहुत तरह के टाइप्स होते हैं, जैसे कि knapsack, hand sprayer, hand held sprayer और पैडल ऑपरेटेड sprayer, जिसको हम लोग रोकर sprayer भी बोलते हैं। और उसको लोकल भाषा में गटोर भी बोलते हैं। और एक power sprayer जो कि हमारे कीट प्रबंधन के लिए एक ऐसी मशीन है जो कि केमिकल को, हमारे लिक्विड को, हमारे मतलब एक फुहारे की तरह जो केमिकल होते हैं हम पौधों को छिड़काव करते हैं।
sprayer मशीनों का चुनाव आपको अपनी फसल के हिसाब से करना है। अगर 1 हेक्टेयर से कम की खेती है तो आप नेपसेक sprayer ले सकते हैं। ये मैनुअली और बैटरी चलित होता है। इससे एक दिन में 1 हेक्टेयर की फसल पर छिड़काव किया जा सकता है और एक आदमी बड़ी आसानी से इसका प्रयोग कर सकता है। इसकी कीमत 2000 से लेकर 3000 रुपए तक है। कम एरिया वाले किसान राकर sprayer भी ले सकते हैं। इसे प्रयोग करने के लिए 2 लोगों की जरूरत पड़ती है। इससे एक दिन में 1.5 हेक्टेयर की फसल पर स्प्रे की जा सकती है। इसकी कीमत 4000 से लेकर 6000 रुपए तक होती है। अगला सबसे अधिक उपयोग होने वाला sprayer है पावर ऑपरेटेड नेपसेक sprayer. ये 2 से 4 स्ट्रोक के इंजन से संचालित होता है, जो पेट्रोल से चलता है और एक दिन में 2 हेक्टेयर एरिया पर स्प्रे की जा सकती है। power sprayer कई तरह के आते हैं, आप इन्हें अपनी जरूरत के हिसाब से ले सकते हैं। इनकी कीमत 6000 रुपए से लेकर 12,000 रुपए तक होती है। अगर बहुत बड़ा एरिया है या बड़े बड़े फल वृक्षों पर स्प्रे करनी है तो tractor mounted बूम sprayer का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी कीमत लाखों में होती है।
sprayer के माध्यम से उसका मेन उद्देश्य रहता है कि जो भी केमिकल हम लोग घोले रहते हैं उसको पौधों में किस तरह तरीके से अच्छे सूक्ष्म ड्रॉपलेट्स में कैसे तोड़ करके एक यूनिफॉर्म, एक बराबर समुचित मात्रा में उसके ऊपर पड़े। तो इसके लिए हम लोग को ध्यान देना ज़रूरी है कि उसकी प्रेशर कितनी, उसका स्टडी होनी चाहिए। कहने का मतलब यूनिफॉर्म होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि sprayer की जो प्रेशर है कभी बहुत ज़्यादा हो रही है, कभी कम हो रही है, तो इसको ध्यान रखने वाली बात है। और जो उसमें जो केमिकल होते हैं उसमें अच्छी तरह घोले हुए होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसे होते हैं कि अच्छे से घोल नहीं होने की वजह से वो हमारे spray machine चौक हो जाते हैं। तो इस बिंदु को कुछ हम किसान बंधुओं को इस चीज़ में ध्यान रखने की ज़रूरत है।
कृषि से जुड़ा कोई भी यंत्र आप लेना चाहते हैं तो एक बार कृषि विभाग में संपर्क जरूर कर लें। अन्य यंत्रों की तरह ही sprayer पर भी अनुदान लाभ मिल रहा है, जिसका लाभ उठाकर आप कम कीमत में sprayer मशीनें ले सकते हैं।
और जो दूसरी मशीन जो चलाए यंत्र पे जो अनुदान सरकार दे रही है वो है रॉकर sprayer, जो हम लोग उसको पाँव से हम लोग प्रेस करके हम लोग उसको उपयोग में लाते हैं। उसमें पैडल ऑपरेटेड रहते हैं, उसमें डिलीवरी हौज लगे रहते हैं, जो कि एक पाइप के माध्यम से जनरली इस तरह के sprayer को हम लोग गार्डनिंग, हॉर्टिकल्चर क्रॉप के लिए हम लोग यूज में लाते हैं। और इसमें जो कैपेसिटी जो इसकी रहती है केमिकल छिड़काव करने की, वो है 1.5 हेक्टेयर पर डे है। और जो हमारे पावर ऑपरेटेड जो sprayer होते हैं, इंजन ऑपरेटेड, वो भी केमिकल छिड़काव करने में बहुत ही महत्व और काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं, क्योंकि इसकी जो कैपेसिटी होते हैं वो 15 मीटर तक वो छिड़काव कर सकते हैं। क्योंकि ये हम लोग इंजन 3 HP engine से भी यूज करते हैं और इलेक्ट्रिक से भी हम लोग यूज करते हैं। और जो हमारे जो ट्रैक्टर जो लोग किसान बंधु रखे हुए हैं वो भी इस पावर ऑपरेटेड जो sprayer हैं वो अपने PTO के माध्यम से इसको ऑपरेट कर सकते हैं ट्रैक्टर का जो है। अदरवाइज़ ये पावर टिलर से भी यूज कर सकते हैं। और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और आसान छिड़काव करने की ये एक मशीन है जो कि किसान को आराम से वो कर सकते हैं।
किसान भाइयों, अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आप सभी दर्शकों का annadata में स्वागत है।
रंगीन फूल गोभी के बारे में तो आपने कम ही सुना होगा, लेकिन बाजार में ये आजकल अधिक दामों पर बिक रहा है। अगर आप भी अच्छी आमदनी कमाना चाहते हैं तो रंगीन फूल गोभी की खेती करें, पर इसकी खेती करने के पहले आपको इसकी पूरी जानकारी लेनी होगी, तभी आप इससे अधिक मुनाफा कमा सकेंगे। तो चलिए रंगीन फूल गोभी की खेती के बारे में विस्तार से जानते हैं कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर AM Ansari से।
आज मैं आपसे चर्चा करने जा रहा हूं कि जो रंगीन फूलगोभी है उसकी खेती कैसे की जाती है, ये क्या होती है। किसान भाइयों, मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि ये रंगीन फूलगोभी एक्चुअली में फूलगोभी ही है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये या तो हरे रंग का होता है या बैंगनी रंग का होता है या फिर नारंगी रंग का होता है या गोल्डन कलर हम कह सकते हैं। ये तीन कलर का होता है। आमतौर पर क्रीम कलर का या फिर सफ़ेद रंग का फूलगोभी होता है। लेकिन इसकी खेती अगर आप करना चाहते हैं तो आप सफलतापूर्वक इसकी खेती कर सकते हैं।
ये रंगीन फूलगोभी की खेती करने का सारा विधि, सारा तरीका वही है जो फूलगोभी का है, लेकिन एक फ़र्क है किसान भाइयों, और वो ये है कि इसकी खेती आप मुख्य सीजन में ही कर सकेंगे।
रंगीन फूल गोभी की खेती क्यों सुनकर ही आप चौंक गए ना? जी हाँ, सफेद और पीलेपन की तासीर लिए फूल गोभी तो आपने देखी ही होगी, लेकिन अब आप बैगनी, पीले, हरे, ऑरेंज रंग की फूल गोभी की खेती भी कर सकते हैं और इससे अच्छा लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं रंगीन फूल गोभी की खेती के बारे में।
नर्सरी में आपको विशेष केयर करना होगा। कतारों में नर्सरी आप लगाएंगे, 15 सेंटीमीटर की कतारों पे लगाएंगे, ऊंचा बेड करके 6 इंच से 8 इंच ऊंचा बेड करके लगाएंगे। बेड की चौड़ाई 1 मीटर ही रखेंगे, लंबाई आप आवश्यकता अनुसार 5-10 मीटर कुछ रख सकते हैं। और पौधे से जो बीज गिराएंगे सावधानी से गिराएंगे, 2-2 इंच की दूरी पे एक एक बीज गिरनी चाहिए, इसका ध्यान रखेंगे। क्योंकि अगर घना बीज गिराएंगे तो फिर पौधे लेंकी हो जाएंगे, बहुत अच्छे नहीं होंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताते चलूं, अगर आप बलवाही दोमट किस्म की मिट्टी में कर रहे हैं, मिट्टी में अम्लीयता है, तो वैसे केस में आपको 3 से 5 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से चूना या डोलोमाइट का प्रयोग करना होगा। अगर उसमें अम्लीय है तो अम्लीयता को न्यूट्रलाइज करना होगा, उदासीन मिट्टी का करना होगा।
अगर खेत में नमी कम हो तो खेत में एक पलेवा कर लें और इसके बाद एक जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से जुताई करें। इसके बाद एक जुताई देसी हल तथा दो जुताई कल्टीवेटर से जोतकर खेत में पाटा अवश्य लगाएं।
रोपाई करने के लिए खेतों की तैयारी बिल्कुल उसी तरह करें जिस तरीके से फूलगोभी की आप करते हैं। और कंपोस्ट 20 टन प्रति हेक्टेयर की दर से आप बुआई से पहले अच्छी तरीके से मिट्टी में मिला देंगे। उसके अलावे नाइट्रोजन की मात्रा 80 से 100 केजी प्रति हेक्टेयर, फास्फोरस और पोटास की मात्रा 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से देनी होगी। इसमें से फास्फोरस और पोटास की पूरी मात्रा और नाइट्रोजन की आधी मात्रा मुख्य खेत में रोपाई से पहले अपने खेतों में डाल देना पड़ेगा। और आपको क्या करना है कि आपको जब आप खेतों की जब तैयारी कर रहे हैं उसी समय करना है। और आधी जो नाइट्रोजन की मात्रा है उसमें उसकी 2 खुराक 15 दिन बुआई के बाद और फिर 30 से 35 दिन बुआई के बाद आप जब इंटरकल्चर ऑपरेशन करेंगे, कोड़ाई करेंगे, खुदाई करेंगे, उसमें डच हो या कुदाल से जो आप उसमें भुरकाव करेंगे, अर्थिंग अप करेंगे, उस समय देना पड़ेगा। अब वेराइटी का जो चयन करेंगे, प्रभेद का चयन करेंगे, वो कौन सा करेंगे, तो इसके बहुत सारे प्रभेद है, रंग के हिसाब से अलग अलग है। जैसे प्रमुख वेराइटी जो पूरे दुनिया के बाज़ारों में है उसमें रोमानेस्को वेराइटी है, ओरडा है, अलवर्दा है, ग्रीन गॉडेस है, वेरोनिका है, मिनारेट है, ऑरेंज बुके है। ऑरेंज बुके नाम से ही पता चल रहा है कि ये ऑरेंज कलर का है, गोल्डन कलर का है। ये रोमानेस्को है, ये एक्चुअली में ब्रोकली और फूलगोभी का क्रॉस करके बनाया गया है हाइब्रिड, तो ये ग्रीन कलर का होगा, जाहिर सी बात है ग्रीन गॉडेस है, ये ग्रीन कलर का होगा। इसके अलावे पर्पल केप, जो पर्पल एकदम बैंगनी की तरह पर्पल कलर का आएगा, बैंगनी का एकदम बैगन का जो रंग बैंगनी होता है ना, वॉयलेट, वो आएगा। ग्राफिटी करके वैरायटी है, सिसिलियन वॉयलेट है, वॉयलेट क्वीन है। तो ये सब प्रभेद को आप ला के आप अपने खेतों में इसकी नर्सरी बुआई करें और लगा सकते हैं।
पौधों के खेत में प्रतिरोपण करने के पहले 1 ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन को 10 लीटर पानी में घोलकर 30 मिनट तक डुबाकर उपचारित कर लें। उपचारित करने के बाद पौधे को खेत में लगाएं।
और फूलगोभी के जिस तरीके से कतारों में लगाते हैं, 60 सेंटीमीटर कतार से कतार की दूरी, पौधे से पौधे की दूरी 45 सेंटीमीटर रखेंगे और कंपोस्ट 20 टन प्रति हेक्टेयर की दर से आप बुआई से पहले अच्छी तरीके से मिट्टी में मिला देंगे।
रंगीन फूलगोभी में कई तरह के विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। इसका उपयोग करने से हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है और इसमें मौजूद विटामिन की बात करें तो विटामिन ए मौजूद एंटीऑक्सीडेंट का उत्तम स्रोत है। इसके अलावा और पाचन तंत्र को दुरुस्त रखने में सहायक, इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाने में सहायक है।
आगे और भी हैं खेती बाड़ी से जुड़ी हुई बहुत सी रोचक जानकारियां। यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का annadata कार्यक्रम में स्वागत है। मौसम विभाग की रिपोर्ट पर साप्ताहिक कृषि सलाह इस प्रकार है।
भेजे गए मौसम पूर्वानुमान रिपोर्ट के आधार पर किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि की गई मूंगफली की फसल पकाव की अवस्था पर है, इसलिए किसानों को सलाह दी जाती है कि जमीन खोद कर देख लें कि फलियां पक गई हैं या नहीं। अगर 80% फलियां पक गई हों तो मूंगफली की खुदाई की जानी चाहिए। मूंग की फलियों से दाने पकने के तुरंत बाद झड़ना शुरू कर देते हैं, अतः मौसम साफ होने पर कटाई कार्य करें। फसल को धूप में सुखाकर गहाई करें।
तारामीरा फसल की बुआई के लिए उपयुक्त समय है। भूमि में उपलब्ध नमी के अनुसार बुआई करें। तारामीरा की उन्नत किस्मों में RTM 314 और बीज की मात्रा 5 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उपयोग करें। बुआई से पहले मैंकोजेब 75 WP की 2.5 ग्राम मात्रा से प्रति किलोग्राम बीज को उपचारित अवश्य कर लें। कतार से कतार की दूरी 45 सेंटीमीटर रखें। सरसों की बुआई के लिए खेत की तैयारी शुरू कर सकते हैं। इसके लिए किसान भाई प्रमाणित बीज और खाद की खरीद कर सकते हैं और मिट्टी की जांच करवाएं और उसके अनुसार पोषक तत्वों का उपयोग करें। सफेद रोली से बचाव के लिए मेटालेक्सिल 35 SD 6 ग्राम प्रति किलोग्राम और पेंटेड बग की रोकथाम के लिए इमिडाक्लोप्रिड 70 WS 5 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करें। इस मौसम में किसान गाजर की बुआई मेड़ों पर कर सकते हैं। बुआई के लिए सिफारिश किस्मों में Pusa Rudhira, PC 161, Punjab black beauty का चयन करें। बीज की मात्रा 6 किलोग्राम प्रति एकड़ उपयोग करें। बुआई से पहले बीज को कैप्टान 2 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करें। टमाटर, बैंगन, गोभी में फल छेदक और गोभी में डायमंड बैक मॉथ की निगरानी के लिए फेरोमोन ट्रैप 3 से 4 प्रति एकड़ लगाएं। फूल गोभी की मध्यम अवधि की किस्मों की पौध तैयार करें और पूर्व में तैयार पौध की 45 × 45 के अंतराल पर रोपाई करें। लहसुन के लिए खेत तैयार करें। बीज की मात्रा 5 से 6 क्विंटल प्रति हेक्टेयर रखें। लाइन से लाइन की दूरी 15 सेंटीमीटर रखें। पौधे से पौधे की दूरी 7.5 सेंटीमीटर रखें और नाइट्रोजन 50 किलोग्राम, फास्फोरस 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उपयोग करें। तारामीरा फसल की बुआई के लिए उपयुक्त समय है। भूमि में उपलब्ध नमी के अनुसार बुआई करें। तारामीरा की उन्नत किस्मों में RTM 314 और बीज की मात्रा 5 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर उपयोग करें। बुआई से पहले मैंकोजेब 75 WP की 2.5 ग्राम मात्रा से प्रति किलोग्राम बीज को उपचारित अवश्य कर लें। कतार से कतार की दूरी 45 सेंटीमीटर रखें।
आइए जानते हैं annadata निःशुल्क फोन के माध्यम से पूछे गए समस्याओं का समाधान।
Annadata निःशुल्क फोन संपर्क सेवा के माध्यम से पूछे गए प्रश्नों में से आज हमने जिस प्रश्न को कार्यक्रम में शामिल किया है उसे पूछा है ग्राम हनुमानपुरा, जिला बाड़मेर के कृषक गिरधारी लाल ने। ये अनार के बाग में कीटों की रोकथाम के बारे में जानकारी चाहते हैं। तो गिरधारी लाल जी, आपकी जानकारी के लिए प्रस्तुत है कार्यक्रम का ये अंश।
अनार एक ऐसी बागवानी फसल है जिसे एक बार लगाने पर कई साल तक फल मिलते रहते हैं। अनार सबसे ज्यादा स्वास्थ्यवर्धक और पोषक तत्वों से भरपूर फल माना जाता है। अनार में मुख्य रूप से vitamin A, C, E, folic acid और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जिसके कारण इसकी बाजार में मांग वर्ष भर रहती है। इसकी बागवानी करके किसान अच्छा खासा मुनाफा कमाते हैं। लेकिन आज के समय में अनार भी कीटों के प्रकोप से अछूता नहीं है। बदलते मौसम और वातावरण में नमी के कारण कई तरह के हानिकारक कीटों का प्रकोप होता है, जिसका समय पर सही पहचान करके जो बागवान नियंत्रण कर लेते हैं उन्हें अधिक फलोत्पादन मिलता है। रस चूसक कीट। अनार में कई तरह के रस चूसक कीटों जैसे माहो, सफेद मक्खी का आक्रमण होता है। ये कीट पौधों की नई शाखाओं और फूलों से रस चूसते हैं, जिसके कारण पत्तियां सिकुड़ जाती हैं और पौधे की बढ़वार कम हो जाती है, जिसके कारण फलोत्पादन कम मिलता है। रस चूसक कीट का नियंत्रण। इस कीट का प्रकोप पौधों पर दिखाई देने पर नीम तेल 5 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी के घोल का छिड़काव करें। इससे कीट नियंत्रण कम न हो तो रासायनिक दवा डाइमिथोएट 2 मिली मात्रा प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करके इसका नियंत्रण कर सकते हैं। दीमक कीट। अनार के पौधों में शुष्क क्षेत्रों में जड़ों और तनों में दीमक का प्रकोप ज्यादा होता है। इससे पौधे सूख जाते हैं और पौधों का विकास रुक जाता है। रोकथाम के उपाय। पौधों को लगाते समय प्रत्येक गड्ढे की भराई के समय 50 ग्राम मिथाइल पैराथियोन चूर्ण मिला दें तो इस कीट का प्रकोप नहीं होगा। और यदि बाग में दीमक कीट का प्रकोप हो गया हो तो क्लोरपायरीफास कीटनाशक दवा सिंचाई के साथ प्रयोग करके इसे नियंत्रित कर सकते हैं। अनार तितली कीट। अनार की खेती में लगने वाली प्रौढ़ तितली उसके फूलों और छोटे फलों पर अंडे देती है, जिनसे इल्ली निकलकर फलों के अंदर प्रवेश करके बीजों को खा जाती है। इससे बागवान को काफी नुकसान होता है। रोकथाम। बागवान इसकी रोकथाम के लिए प्रभावित फलों को नष्ट कर दें। ऐसे में बेहतर होगा कि फलों को नेट या कपड़े से ढककर रखें। इस कीट के नियंत्रण के लिए इंडोकार्ब दवा 1 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी के घोल का 15 दिन के अंतराल पर 2 बार छिड़काव करके इस कीट को नियंत्रण कर सकते हैं।
तना छेदक कीट। यह कीट पौधों के तने में छेद करके नुकसान पहुंचाता है। इससे निकली फलियां पौधों की शाखाओं में छेद बनाकर उसे नुकसान पहुंचाती हैं। कभी कभी तो पूरा पौधा सूख जाता है। रोकथाम। इसके नियंत्रण के लिए छेदों में तार डालकर इनको नष्ट कर दें और तार की सहायता से रुई में केरोसिन तेल या पेट्रोल मिलाकर छेद में भर दें। इसके बाद गीली मिट्टी से छेद को बंद कर देना चाहिए। इस तरह से इस कीट का नियंत्रण हो जाता है और आगे होने वाला नुकसान से पौधे बच जाते हैं। छाल भक्षक कीट। इस कीट की सुंडी लट लियां अप्रैल से दिसंबर तक अधिक क्षति पहुंचाती है। अनार के पुराने व घने बागों में इस कीट की ज्यादा क्षति पहुंचती है। इस कीट की लटे झल्लियां अनार की झाल शाखाओं या तनों में छेद करके अंदर छिपी रहती हैं। रात्रि में ये इन छिद्रों से निकलकर पौधों की झाल को खाकर क्षति पहुंचाती हैं। कीट नियंत्रण के उपाय। इस कीट से प्रभावित कटी फटी ये छाल या ढीली छाल को हटा दें ताकि वयस्क बीटल अंडे न देने पाए। इसके अलावा सूखी और कीट ग्रसित शाखाओं को काट कर नष्ट कर दें। कीट का प्रकोप दिखाई देने पर छिद्रों में केरोसिन या पेट्रोल 3 से 5 मिलीलीटर प्रति सुरंग या छिद्र में पिचकारी या इंजेक्शन की सहायता से डालें या रुई का पोहा बनाकर अंदर डाल दें और छिद्र को गीली मिट्टी लगाकर बंद कर दें। शाखाओं पर मिथाइल पायरिथियोन 50 EC दवा 2 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी का घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए। अधिक आक्रमण होने पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड COC घोल का लेप तने के चारों ओर लगा दें। कार्बोरिल 50 WP 2 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से तने की 3 फीट की ऊंचाई तक छिड़काव करके कीट का नियंत्रण कर सकते हैं।
किसान भाइयों, कृषि संबंधित समस्या और सुझावों के लिए आप हमें इस पते पर संपर्क कर सकते हैं। Producer Annadata, news 18 Rajasthan, Ramoji film city, Hyderabad 501512। साथ ही आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल है p18annadatharajasthan@nw18.com। इसके अतिरिक्त आप हमें निःशुल्क हेल्पलाइन नंबर 18008892163 पर सोमवार से शनिवार सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे के बीच संपर्क भी कर सकते हैं। अब समय हो रहा है आपसे विदा लेने का। कल फिर होगी मुलाकात कृषि से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। नमस्कार।